हेलो मेरी क्लास के प्रिय सभी छात्र छात्राओं, आज हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश में varg 3 का एग्जाम आ चुका है, ठीक है। तो आपका एग्जाम होगा 5 मार्च से परीक्षाएँ स्टार्ट हो रही हैं, तो तैयारी में लग जाओ, ठीक है। आज हम इम्पोर्टेंट टॉपिक आपके लिए लेके आए हैं बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र का, ठीक है। जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। आप सभी इस वीडियो को पूरा देखेंगे, ठीक है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक मिनट का समय दें, आपको एक इम्पोर्टेंट मैसेज दें, इसके बाद करेंगे आज का लेक्चर प्रारंभ। हेलो मेरी क्लास की प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, भाइयों बहनों, आपके LUCKY SIR पढ़ाते हैं रोज रात को 9 बजे अनअकैडमी पर। अनअकैडमी पर क्लास को ज्वाइन करें। यहाँ पर आपको मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, सामान्य हिंदी, करंट अफेयर्स पढ़ाया जाएगा। क्लास को कैसे ज्वाइन करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएँ, LUCKY SIR को अनअकैडमी पर फॉलो करें, आपको क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर आप मध्य प्रदेश के टॉप एजुकेटर से पढ़ना चाहते हैं, अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लें। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए रेफर कोड लगाएं LUCKY SIR। अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हो अनअकैडमी पर करंट अफेयर्स की वर्चस्व मैगजीन मिलेगी, यहाँ पे करंट अफेयर्स कवर होगा, ठीक है। तो एक बात और बता दें, अगर आप मध्य, अगर आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो, उपरोक्त हमारे प्लान है, कोई सा भी प्लान सेलेक्ट करें, सब्सक्रिप्शन लें। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए रेफर कोड यूज करना है LUCKY SIR। अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो LUCKY SIR से संपर्क कर लें, डिस्काउंट उपलब्ध करवा देंगे। सब्सक्रिप्शन लेना हो तो बता देना। अगर आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते हो, अनअकैडमी पे कोई सा भी बैच स्टार्ट होता है, आप किसी भी बैच को ज्वाइन कर सकते हो, किसी भी एजुकेटर की क्लास को। आप सभी सब्सक्रिप्शन जरूर लें। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए रेफर कोड लगाना है LUCKY SIR, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, LUCKY SIR को अनअकैडमी पर फॉलो करें, आपको हमारी क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, क्लास का नोटिफिकेशन, इंपॉर्टेंट पीडीएफ में नोट्स मिलेंगे। अब करते हैं क्लास स्टार्ट आज की। अब जैसा कि आज हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं mptet varg 3 परीक्षा के लिए जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन जरूर आएंगे, तो आप सभी वीडियो को पूरा देखेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो आज का। अब सबसे पहले तो हम आपको बता दें जीन पियाजे से क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आते हैं, क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आपके एग्जाम में बनेंगे। जीन पियाजे आपके किस देश के निवासी थे, तो नोट कर लो, जीन पियाजे आपके स्विट्जरलैंड के थे। कहाँ के थे? स्विट्जरलैंड के निवासी थे जीन पियाजे, ठीक है। इन्होंने बाल विकास के संज्ञानात्मक विकास को 4 महत्वपूर्ण चरणों में समझाया है। इनकी अवस्थाएं इन्होंने अगर देखा जाए जीन पियाजे के अकॉर्डिंग, आपका जीन पियाजे ने बाल विकास की थ्योरी को 4 फैक्टरों में विभाजित किया है। पहली अवस्था बताई है संवेदी पेशी अवस्था, यानी इंद्रिय जनित अवस्था। कई बार आपके mptet varg 3 हो, चाहे ctet हो, यूपी tet हो, इंद्रिय जनित अवस्था कितने वर्षों की होती है, कितने वर्ष से प्रारंभ होती है, कब तक चलती है, यानी जन्म से प्रारंभ होकर बालक का जैसे ही जन्म होता है इंद्रिय जनित अवस्था प्रारंभ होती है, 2 साल तक चलती है इंद्रिय जनित अवस्था, ठीक है।
एक इसमें क्या होता है बच्चे, इसमें बालक क्या कर, इसके डिटेल में हम पढ़ेंगे अभी, पेशेंस बना के रखो, डिटेल में भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, क्योंकि समय को सेट करेंगे, कुछ कम समय में ज़्यादा कुछ बताने का पूरा प्लान है हमारा। संवेदी पेशी इंद्रियजनित अवस्था होती है दो जीरो से लेकर दो वर्ष तक, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था होती है दो से लेकर सात वर्ष तक, स्थूल यानी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था होती है सात से लेकर बारह वर्ष तक, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था होती है बारह वर्षों के बाद। अब आपको जही नहीं पता तुम्हें कि औपचारिक अनौपचारिक का होत, बताओ। इंद्रियजनित अवस्था होती है दो जीरो से लेकर दो वर्ष, पूर्व संक्रियात्मक दो से सात, स्थूल यानी मूर्त संक्रियात्मक सात से बारह, औपचारिक संक्रियात्मक होती है बारह वर्षों के बाद, ठीक है। अब जीन पियाजे के योगदान से संबंधित हम महत्वपूर्ण प्रश्न भी देखेंगे। आपके एग्जाम में क्वेश्चन हम बाहर नहीं जाने देंगे, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, बस अपन अपन मोस्ट मोस्ट फैक्ट देखेंगे, अपन को फालतू की लीपा पोती नहीं करनी है, ठीक है। जैसे कि अब अपन यहाँ पे देखने वाले हैं संवेदीय पेशीय यानी इंद्रिय जनित अवस्था। जीन पियाजे को पढ़ रहे हैं यहाँ पर हम। जीन पियाजे कहते हैं बालक को मैंने चार चरणों में विभाजित कर दिया, ठीक है। पहली होती है जीरो से लेकर दो वर्ष तक बालक की कौन सी अवस्था होती है, तो नोट कर लो, इंद्रिय जनित अवस्था होती है जीरो से लेकर दो वर्ष तक, ठीक है। इसमें बालक क्या करता है, बालक किसी वस्तु को सुनकर गंध के द्वारा पहचानने लगता है, यानी उसकी इंद्रियां काम करने लगती है, जैसे कि सूंघना, बोलना, महसूस करना, इस तरह की गंध के द्वारा पहचान लेता है, सुनकर, स्पर्श करके, है ना। छोटे छोटे शब्दों को बोलना प्रारंभ करता है। इसी अवस्था में बालक बोलता है माँ, पापा, चाचा, यानी इंद्रिय जनित अवस्था, छोटे छोटे शब्दों को बालक बोलने लगता है, इसलिए इसका नाम इंद्रिय जनित अवस्था पड़ा, ठीक है। परिचितों के साथ स्वागत करता है और अपरिचितों को देखकर भय प्रदर्शन करता है। जब दो साल का बच्चा होता है, कोई परिचित होता है, घर के मेंबरों से कितने अच्छे से बात करता है, कोई घर में कोई बाहर का व्यक्ति आ जाता है तो डरने लगता है, बोलते शान शान से काय हो गए तुम, है ना, इस तरह का एक माहौल सा बन जाता है वो, तो इसे इंद्रिय जनित अवस्था कहते हैं। जिंद्री इन वो आपकी जीन पियाजे ने इसको एक्सप्लेन किया है। सेकंड यहाँ पे बताया था जीन पियाजे ने, एक क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आता है कि खिलौने की आयु किस अवस्था को कहते हैं, खिलौने की आयु, है ना। दूसरी अवस्था थी जीरो से लेके, दूसरी अवस्था थी दो से लेके सात वर्ष तक, इसको खिलौने की आयु कहते हैं। यही क्वेश्चन आता है यहाँ से बस, या तो पूछेंगे आपको इंद्रियजनित अवस्था की आयु कितनी है, जीरो से लेके दो वर्ष, यानी जन्म से प्रारंभ ले, जन्म से प्रारंभ होकर दो वर्ष तक चलती है। फिर होती है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से लेके सात वर्ष तक, इसको खिलौने की आयु कहते हैं। इस उम्र में बालक शिशु क्या करता है, गिनती करना प्रारंभ कर देता है, रंगों को पहचानने लगता है, है ना। ता, इसमें क्या होता है, इसमें माता पिता की आज्ञा मानना, पूछने पर नाम बताना, घर के छोटे छोटे कार्यों में बालक मदद करने लगता है, बहुत कुछ सीख भी जाता है। यहाँ तर्क वितर्क करने योग्य नहीं होता, इसलिए अतार्किक चिंतन की अवस्था के अतार्किक। अब सात वर्ष का बच्चा है, वो कहाँ से चिंतन करेगा, वो कहाँ से इतना उसका विकास नहीं होता है मस्तिष्क का कि वो अपनी राय दे सके। तो इसको बोल सकते हैं अपन यहाँ पे अतार्किक चिंतन की अवस्था, खिलौने की आयु बोलते हैं इसको, खिलौने की आयु बोलते हैं, अतार्किक अवस्था पूर्व संक्रियात्मक को बोलते हैं, ठीक है। बस अनुकरण की शीलता पाई जाती है, बालक को कोई शब्द है ना बार बार दोहराने की प्रवृत्ति नहीं, मुझे ऐसा करना है तो करने ही है, अनुकरण की अवस्था भी बोलते हैं। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो वर्ष से लेकर सात वर्ष तक होती है, खिलौने की आयु कहते हैं, अतार्किक चिंतन की अवस्था कहते हैं। और यहाँ पर अनुकरणशीलता, अनुकरण कोई चीज़ को बार बार उसका आग्रह करना, ठीक है। यहाँ पे अब नेक्स्ट अवस्था पे चलते हैं, दो अवस्थाएँ पढ़ ली हैं हमने, तीसरी अवस्था यहाँ से अगर आपके varg 3 में कहीं से भी क्वेश्चन आएगा बाहर नहीं जाने देंगे। अब देखिए मैंने आपको बताया था पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से लेकर सात वर्ष तक होती है, इसको बोलते हैं अतार्किक अवस्था। लेकिन अब हम बात करते हैं मूर्त संक्रियात्मक, मूर्त और स्थूल होता क्या है, मूर्त अमूर्त होता क्या है जानते हो ना। मूर्त होता है जो आपके सामने सजीव हो, दिख रहा हो, उसको बोलते हैं मूर्त, यानी वास्तविकता, वास्तविकता, ठीक है। इस अवस्था में तार्किक प्रारंभ हो जाता है, बालक का तार्किक चिंतन मूर्त प्रत्यक्ष वस्तु वस्तुओं तक ही सीमित रहता है। बच्चे एक तरह इस अवस्था में काल्पनिक प्रवृत्ति का नहीं हो पाता कि सोचने समझने की इतनी क्षमता वो विकास नहीं हो पाता। बस जो दिख रहा है, जो मोटरसाइकिल, तो मोटरसाइकिल के बारे में ही वो जानकारी रख पाएगा, नहीं सोच पाएगा कि इसके इसमें क्या क्या हो, मतलब एक से मानसिक विकास टोटली डेवलप नहीं होता है आपका मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। उसके लिए आप पूर्व संक, इसके लिए आप उसमें जाओगे औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था सात से बारह वर्षों से अधिक तक। अभी हम बात कर रहे हैं मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, इसमें बालक सजीव वस्तुओं को देखकर अंतर करना, अंतर कर लेता है, समझ लेता है, असमानता बताता है कि ये छोटा है ये बड़ा है। कोई दो मोटरसाइकिल, एक मोटरसाइकिल एक एक्टिवा, तो बोलेगा बालक कि मोटरसाइकिल के पहिया बड़े बड़े हैं और एक्टिवा के छोटे छोटे हैं, मतलब एक तरीके से कुछ अंतर करने की प्रवृत्ति शैली आ जाती है। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था सात से लेकर बारह वर्ष तक होती है। मूर्त चिंतन की अवस्था भी कहते हैं इसको। इस और इसी अवस्था में बालक दिन महीना तारीख बताने लगता है, दिन महीना तारीख बताने लगता है। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में दिन महीना तारीख, दिन महीना तारीख, ठीक है। इसके अलावा यहाँ से भाषा संप्रेषण का भी विकास यहीं से प्रारंभ। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आता, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि जीन पियाजे के अकॉर्डिंग तार्किक चिंतन किस अवस्था में प्रारंभ होता है या मूर्त चिंतन की अवस्था किस अवस्था को कहते हैं। यहाँ से क्वेश्चन आपका तारीख महीना दिन कब बालक समझने लगेगा, तो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था सात से लेकर बारह वर्ष, ठीक है। एक जीन पियाजे ने एक अवस्था बताई थी आपकी आखिरी औपचारिक और अनौपचारिक अवस्था। कोई बता सकता है औपचारिक और अनौपचारिक में क्या अंतर होता है? जानते हो तो आप कमेंट करके बता दो हमें। औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था बारह वर्षों के बाद प्रारंभ होती है। इस अवस्था में किशोर मूर्ति के साथ साथ अमूर्त करने भी लगता है, इसलिए इसे तार्किक चिंतन की अवस्था के नाम से, हालांकि तार्किक चिंतन की अवस्था तो आपकी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था ही होती है, वो सात से लेकर बारह वर्ष तक होती है, इसको कह सकते हो क्योंकि उसमें भी इसमें बालक के अंदर विकास होता है, परिकल्पनात्मक चिंतन पाया जाता है, कल्पनात्मक। यहाँ से क्वेश्चन आता है कि जीन पियाजे की जो अनौपचारिक, ठीक है, जो औपचारिक है, सॉरी औपचारिक अवस्था है, उसमें परिकल्पनात्मक चिंतन पाया जाता है। यह अवस्था प्रारंभ होती है बारह वर्ष के बाद। अमूर्त चिंतन, वहाँ पे मैंने बताया था मूर्त और अमूर्त चिंतन, आपको मैंने बताया था अमूर्त मूर्त चिंतन के बारे में बताया था मैंने आपको। तीसरी थी आपकी अवस्था थी सात से लेकर बारह वर्ष तक थी आपकी, सात से लेकर बारह वर्ष तक थी, उसमें था आपका मूर्त चिंतन अवस्था, ठीक है। और इसमें है आपका बारह वर्षों के बाद होता है अमूर्त चिंतन अवस्था यानी परिकल्पनात्मक अवस्था, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर मूर्त संक्रियात्मक अवस्था थी, यहाँ पे सात से लेकर बारह वर्ष तक मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है सात से बारह। इसमें बालक दिन तारीख महीना बताने लगता है, ठीक है। मूर्त चिंतन की अवस्था के लिए तुलना करता है, समानता असमानता के बारे में बताने लगता है। अब बात करते हैं बारह वर्ष की बात, तो मैं बता चुका हूँ बारह वर्ष के बाद होती है अमूर्त चिंतन बोलते हैं उसको, बालक परिकल्पना करने लगता है। बस ये चार अवस्थाएं थी। अब इनसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं कि आपके एग्जाम में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि पियाजे के सिद्धांत को किस नियम से जाना जाता है, तो नोट कर लो, जीन पियाजे के सिद्धांत को किस नाम से भी जाना जाता है, विकास अवस्था का सिद्धांत। पियाजे के अनुसार व्यक्ति के किस विकास में उसके जीवन के किसी भाग का विशेष योगदान होता है, तो नोट कर लें बचपन का। पियाजे के अनुसार व्यक्ति के किस व्यक्ति के किस विकास में उसके विकास के किस भाग का विशेष योगदान होता है, बचपन का। नेक्स्ट क्वेश्चन जियान जीन पियाजे ने यहाँ पर बताया है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की प्रक्रिया में मुख्यतः किन दो बातों को महत्वपूर्ण नाम माना जाता है, संगठन और अनुकूलन, ठीक है। तार्किक चिंतन की क्षमता का विकास किस अवस्था में होता है, देखिए औपचारिक या अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। देखिए तार्किक चिंतन, अमूर्त चिंतन अवस्था, मैंने कहा था आपसे अमूर्त चिंतन अवस्था या आपका औपचारिक अवस्था, तार्किक चिंतन प्रारंभ होता है आपका औपचारिक, यानी बारह वर्ष के बाद होती है अवस्था आपकी, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है आपका, तार्किक चिंतन की अवस्था होती है अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था या औपचारिक, ठीक है। व्यक्ति व वातावरण के संबंध को बाह्य रूप से प्रभावित करता है अनुकूलन, ठीक है। आपके जीन पियाजे कहाँ के थे? स्विट्जरलैंड के थे। इस नियम के अनुसार किस, इस नियम के अनुसार बालक किसके साथ अनुकूलन करने के लिए नियमों को सीख लेता है? तो नोट कर लो, पर्यावरण के साथ। समस्या समाधान की क्षमता का विकास किस अवस्था में होता है? अमूर्त, औपचारिक, संघ क्रियात्मक अवस्था, यहाँ से इसका राइट आंसर होगा। जीन पियाजे का जन्म हुआ था 9 अगस्त 1986 को। कब हुआ था? 9 अगस्त 1986 को, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, बहुत खतरनाक क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में यहीं से आएंगे। बुद्धि में विभिन्न विभिन्न ने प्रक्रिया है, बुद्धि में विभिन्न प्रक्रिया है जैसे प्रत्यक्षीकरण, स्मृति चिन्ह, तर्क, सभी संगठित होकर कार्य करते। इसका तात्पर्य किससे बेटा? संगठन से। पियाजे का सिद्धांत किस पद्धति की ओर बल दे, सीख पद्धति, देखिए पियाजे का सिद्धांत किस पद्धति से सीखने पर बल देता है? खोज पद्धति पर आधारित है, ठीक है। दो क्वेश्चन और देखेंगे बस यहाँ पर। पियाजे के अनुसार 10 वर्ष या उससे बड़े उम्र के बच्चे का बच्चे किस प्रकार की नैतिकता प्रदर्शित करते हैं? स्वतंत्रता आधारित नैतिक। 10 वर्ष के बाद बच्चा होता है ना, वो स्वतंत्रता का माहौल चाहता है कि उस पर रोक टोक ना हो, जो करना चाहे वो करे, अपनी मर्जी, अपनी मन की मर्जी का राजा हो। 10 वर्ष के बाद बच्चे में ऐसी शैली आ जाती है। जीन पियाजे की प्रसिद्धि का प्रमुख कारण क्या है? बाल विकास पर किए गए कार्य, ठीक है। तो मेरी क्लास की प्रिय सभी छात्र एवं छात्रों, ये मैंने very very most important fact बताए mptet varg 3 के लिए, तो आप लोग परीक्षा से पहले इस वीडियो को जरूर देखें, ठीक है। हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लगती है, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, अपने मित्रों तक पहुँचाएँ। हम आपसे फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.